फुल प्रोक्सी और आफ प्रोक्सी क्या होता? इसको थोड़ा सा डिसकूस कर ले तैस के नंदर आ रही है आगे स्क्रीन ठीजिए फर्स करो यह आपका लोड बैलंसर है, और यह आपका एक लाइंट है ठीक है फूर यह आपके दो सर्वर है एक सर्वर आपका यहाँ है अब देखें सवाल तो फुर से पहले होता है कि लोड बैलंस की जरुवत पढ़ती है क्योंकि दुनिया में कोई ऐसा सर्वर नहीं है लाखों के तदात में रिक्वेस्ट को एंटर्टेंड कर सके बहुत ही रेयर केस होगा मतलब जो जितने भी आपके वेंडर्स हैं वो यही कहते हैं कि भाई ऐसा कोई सर्वर ही नहीं कि जो के आपके पास जो मिलियन्स क्योंकि जैसे अलिबाबा है कि कि गूगल है इसी तरह आपकी एमाजॉन की वेबसाइट है तो इसमें ट्रांजेक्श चाहिए उसकी सारी के सारी रिकने सर्वर पे आएगी तो नुफसान क्योंगा इसकी डा? इतनी पावर नहीं होगी कि वह तमाम की तमाम रिक्वेस्ट को इंटरेटेंट कर सके तो सर्वर क्या होजएगा ओवर हल गो जायगा और आपके जो जो सर्विस्ज से जिस पर आप भी हमारी services डाउन ना हो तो उसके लिए हम क्या करते है load balancer यूज़ करते है load balancer क्या करता है कि भाई आपकी जो भी request आती है आपके load balancer पर वो क्या कर रहा होता है distribute कर रहा होता है आपके across different servers के उपर इससे फाइदा क्या हुआ इसका सबसे बड़ा फाइदा यह हुआ कि फर्स करें के लिए आपके पास एक सर्वर था तो उसमें नुकसान क्या था कि अगर यह server डाउन हो जाता था तो आपका पूरा Amazon जो है या Google Cloud या Google की जो website है वो सारी की सारी डाउन हो गई ठीक है आपने क्या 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 एक सर्वर दूसरा बनाया सेम एज इस गुगल की तरह आपने तीसरा सर्वर बनाया तो अब क्या होगा अब load balancer क्या करेगा एक request यहां बेज़ेगा जब उसके बाद दूसरी request आएगी वो यहां बेज़ेगा और जब third request आएगी यहां बेज़ेगा अब depend करता है कि हम किस तरह से अपनी चीज़ों को load balance कर रहें ठीक है एक तो यह है कि हमने load balancer लिया क्यों ठीक है अब load balancer की types होती है half proxy और full proxy हाफ proxy और full proxy का मतलब यह होता है कि client और load balancer के दर्मयान अगर full proxy है तो यहां पर आपका एक separate connection बनेगा और यहां पर load balancer और आपके client के दर्मयान जो हो separate connection बनता है यानि कि दो connection बनते है एक client और load balancer के दर्मयान और एक आपका load balancer और server के दर्मयान तो that is called full proxy advantage क्या है advantage यह सबसे बड़ा SSL of loading फाइदा क्या है कि आपकी request आई HTTPS के ओपर अब आप चाहते हो यार के मेरा SSL है वो क्यूंकर SSL जितनी भी traffic होती है वो CPU जो इन्टेंसिफ प्रॉसेज है आप चाहते हो यार मेरी traffic जो SSL आए लेकिन मेरे server के पास जो traffic है ना वो plan text में जाए तो आप क्या करते हैं भाई आप बताते हो लोड बिरंसर को ठीक है भाई आप फुल proxy पर काम करो और आपकी जो traffic आएगी वो HTTP पर आएगी आप इसको decrypt करो और आगे जो इसको plan text में भेज़तो ठीक है तो आप यहां पर क्या करते हैं एक listener बनाते हैं जिसको हम कहते हैं virtual server ठीक है फिर यहां पर आप पूल member बनाते हैं जिसमें आप अपने members पूल को define करते हैं जो आपके servers है और उस virtual servers उस पूल member को आप virtual server के साथ associate करते हैं तो जब भी आपके पास request आएगी listener के पास which is your virtual IP तो आगे forward करेगा ठीक है यह होता है फुल proxy का फाइदा हाफ proxy क्या होती है हाफ proxy आप केते हैं नहीं यार मुझे जो ना मतलब कि एक ही session चाहिए बस request आए और direct forward हो जाए बस अच्छा mode of deployment load balancer की दो तरह की होती है एक single arm एक होती है single arm या multiple arm सिंगल arm का मतलब क्या है अब first करो बड़ी simple सी चीज़ है यह first करो आपका course switch है ठीक है यह आपका client है चाहिए वो internet client हो चाहिए वो insight client हो ठीक है first करो वो client internet से आ रहा है आपने क्या क्या आप ने क्या किया you load balancer को आपने direct अपने course सुच पे लगा दिया simply on fire चाहिए नाम क्या है mode का mode का next single arm के several arm थेक Опने This expense का मतलब क्या होगा इसका एक ही हात होगा मैं बढ़ी आसान अलफाथ में बात कर रहा हूँ ठीक एसका मताव एक तको इसका मताब इसकी सिंगल टांग होगी और वो बैचारा सारी की सारी ट्रेफिक जो वो सिंगल टांग से ही चलाएगा तो ये किराता है सर ये सिंगल आम डेप्लाइमेंट जिसका एगी टांग होती है और सारी की सारी ट्रैफिक जो है आपकी इन और आउट वो आपकी एक ही जगा से हो रही होती है अब सवाल यह है कि अच्छा केसे होगा भई अब फर्स करो आपका एक सर्वर यह रहा आपका ए है वीलेंट 20 में पर्स करो इसकी आईपी 192.168.1.2 है इसी तरह फर्स कर लें इसकी आईपी 192.168.2.3 त्री त्री दॉट 4.24 है यह दोनों का डिफरेंट सबनेट है अब क्लाइंट की अब आपको इस क्लाइंट को जोके इंसाइट क्लाइंट हो या आउटसाइट क्लाइ है यह आपका state. सिंगल आम डिपलामेंट छोड़ी सी इस कोई भी दूसरी ट्राफिक पे कोई इंपेग नहीं पढ़ता ठीक on ही एंड रही है वह चल रही होंगी उस पे आपका कोई भी impact नहीं पड़ेगा आपकी traffic डाउन नहीं होगी ठीक है अच्छा अब आपके पास यहाँ पर दो विलेंज है मेरे पास let's suppose अब पहले सबसे असान से नहीं जो बात करते हैं first करो मेरे पास एक ही server विलेंज थी विलेंज 10 तो मैं क्या करूँगा अपने server अपने code switch site पे इसको untagg कर दूँगा untagg कर दिया विलेंज 10 में क्यों मेरे पास server की traffic यहीं की है विलेंज 10 के अंदर मैं यहाँ पर एक SVI बना दूँगा जिसको F5 की terms में ठीक है जिसको F5 की terms में हम कहते है self IP ठीक है इसको F5 क्या होती है self IP वो IP होती है वो IP होती है जो के आपके server से बात करती है ठीक है में बहुत असान इल्फान में बात कर रहा हूँ जहाँ पर अगर आपको समझ में न आ है तो मुझे रोक दीजाएगा हो सकता है मैं थोड़ा फास जा रहा हूँ लेकिन मेरी कोशी है कि आप लोगो सौझ में आ जाए ठीक है अब सेल फाइपी में बनाओंगा ठीक है मेरा सर्वर जो है वो 192.168.1.1 मैंने सेल फाइपी बना दी क्यों मत इसी सबनेट की बना दी मैंने अब क्या होगा अब मैंने एज्यूम यह क्या है कि मेरी सर्वर वी लेन जो है वो एक ही है अब मेरे पास रिक्वेस्ट आई इंटरनेट से आई इस फाइरवाल से होती भी आई मैं फाइरवाल बगरा नहीं बना रहा कोर्सुच पर पहुंची वोट सुच ने देखा यार अच्छा यार यह तो सर्वर की रिक्वेस्ट आई है ठीक है इसको मैं जो है ना वो एफ फाइफ के तरफ बेच देता हूँ एफ फाइफ के पास जो है एक लिस्टनर होना चाहिए ठीक है जो के कहलाता है विर्चुल आईपी अब आपके पास सिंगल आम डेप्लाइमेंट है अब आप क्या करोगे आप बुलोगे यार ठीक है मैं काम गता हूँ मैं अपनी जो है ना इसको विप जो है 192.168.1 को मैं मैंने देदी इसको 1.10.24 यह मेरा वीप है यह किलाता है लिस्टनर एफ पाइफ की टंग में क्या किलाता है और सुच करेगा अच्छा बढ़ी यह रिक्वेस्ट जो है फाइफ के लिए ठीक है आपने जाहरी बात है अंडेट परसंट जो है वह आपने डीनेट करवाया इस आईपी को हमेशा लोड बैलंसर होगा वो हमेशा लिस्टनर को हिट करेगा लिस्टनर को हिट किया लिस्टनर ने देखा अच्छा बढ़ी ठीक है मेरे साथ तो यह पूल एसोसियेट है यह वाला वो इसको भेजने के लिए वो इसको भेजेगा अब जब रिक्वेस्ट listener के पास आई यानि कि load balancer के पास आई तो वो क्या करेगा इसको forward कर देगा अब ये बात जरा concept किये अब जब इसको बेजेगा लेकिन इस server का default gateway जो है वो code switch है ठीक है तो traffic तो पहुँची इसके पास लेकिन जब return traffic जो है वो बजाए load balancer करके जाने के बाद बजाए वो वो डारेक कोर्स इसके बाद चली जाएगी और बाहर चली जाएगी तो traffic क्या होगई ड्रॉप होगई तो फाइदा ड्रॉप क्यों होगई asymmetric routing होगई तो हमें कुछ ऐसी चीज़ चाहिए कि हम क्या करें हम क्या करें कि हमाज़ा return response है वो f5 की तरफ आए बजाए इसके के वो कोर्स इसकी तरफ चले जाए ठीक है अब आप मुझे फाद भाई यहां पर यह बताएं कि क्या सेनेरियो कि क्या हो सकता है कि हम इस से बच सकें सब्सक्राइब कर दिया और कि सोट्स नेटिंग के केस में हमारे पास जो है वो सोट्स आईपी चेंज हो जाएगी नहीं सर्वर का gateway कर सकते हैं कि मेरा सर्वर जो है वो तो अपडेट लेनी इंटानेट पर जाता है आपने अच्छा ठीक है फिर मैं क्या करता हूं सोर्स नेट बनाता हूं ठीक है मैंने क्या किया है सोर्स नेट की आइपी बनाई अब अगर तो बदला बीजे पॉस्टिबिलिटी हो गेटवे आप रख सकते हो तो वर्चुल आपी आप गेटवे आएगा या सिल फाइपी हम क्या करेंगे स्रफ नेट को यूस्टर यूस्स करने के लिया अंसे अब फाइपी उस कर लेंगे आच्छा त्यूव क्यूंके देखें यह फुल प्रॉक्सि आर्केटब्यार होगी ना रिक्वेस्ट आई एफाइफ यूव के पास ठीक है रिक्वेस्ट आपके पास आई F5 की F5 के बास आई ठीक है F5 ने क्या किया अपना देखा कि यार इसकी विर्चुल IP के साथ कौन-कौन से पूर मेंबर एसोसियेट है ठीक है मैं आपको एक अपनी दूसरी डाइगराम भी बनाता हूँ अच्छी वाली एक मिट तो उससे आपको जादा क्लियर हो जाएगा अपर इस लिसनर के साथ जो आज है वो पूल मेंबर असोसियेट होते हैं अपर इसको आगे pole करेगा, अच्या diesem आप Self IP क्या करेगी, Self IP जो है वो back-end server से बात करेगी, ठीक है, तो आपका जो gateway होगा ना, server का, वो होगा Self IP, भजमारी बात है, ठीक है, लेकिल single arm और single arm का मतलब simple ही है, explanation के लिए, यानिकि एक leg और आपकी उस तमाम leg से आपकी traffic जो हो फारवर्ड हो रही है, तो यह आपकी कहला सिंगल arm, अब देखो, यहाँ पर मैंने क्या क्या था, untag villain 10 क्या था, क्यों मेरे पास एक ही, एक ही villain की traffic मुझूद थी, अब first करो, मेरे पास multiple villains की traffic है, तो मैं यहाँ पर बजाए, untag के इसको tag कर दूँँगा, ट्रंक बन चाईगी, यह ट्रंक बन चाईगी, और जब यह ट्रंक बन चाईगी, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यह आपर traffic को tag करूँगा, क्योंज़ो बात को, अच्छा यह मैंने समझने के लिए, जरह एक बात और ओकाना, यह मैहने समझने के लिए, सर्वर को यहां एड़ किया है बैसिकली सर्वर से कोर्स इसे कनेक्ट होगा आपका समय पाई तो सोर्सनेट एफ पर अपलाय होगा ना सोर्सनेट अब मैं तरह 12 पर जाता अपनी डाइग्राम में अपने लेक्टर उसमें लेक्टर अपलोड किया उसमें पुरा एक्स्प्लेंट किया हो वेसिकली अगर मेरी ट्रैफिक अंदर से बाहर जा रही है ना ठीके अब जरा इसको गोर करना है कि अपने बन्हां में सोर्सनेट के बहँर तो दी नहीं सकते हैं मारे इंटरनेट दी आड़ेगा अम लोग यूट्ब नहीं सकतेंगे ठीके सोर्सनेट की पैसिकली प्राइवट आपी को पबली डमने को अध्माट करना ये इक हिस इस कांड ऑव सोर्सनेट आप लोग अगरी करते हैं इस बाग से या या हम जो ट्रेडिशनल नेट यूज करते हैं वह सोच नेटी न हाँ ठीक है फाद भाई आपकी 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 जो रियल आई पी आ रही है इसको दूसरी बना के आगे बैजना ठीक है अब फर्स करें इसी तरीके से अब आपकी ट्रैफिक जो है मैं इसको अगर स्लाइड शो में लेके जाओं और यहां पर यहां पर मैं एक पैन बना दूँ अब फर्स करो इस यहां पर एक कोड स्विच लगा हुए ठीक है और इस कोड स्विच के साथ मेरी एक डिग आई पी एक डिवाइस लगी हुए ठीक है अब यह यह दो मेरे सर्वर है सर्वर वन और सर्वर टू अब यह क्लाइंट है मेरे पास क्लाइंट एक्स रिक्वेस्ट आई राउटर के पास राउटर क्या करेगा राउटर को क्या करना चाहिए फाद बई destination net destination net करेगा बिल्कुल सही है destination net होके वो यहाँ पर आगे listener के पास listener देखेगा अच्छा यारी मेरे फूल जो है वो यह है आपकी request आई यहाँ से गुमते वे server के पास अब server का return response बजाए यहाँ जाने के वो direct चले या भार की तरफ आपका packet होगा इस चीज से बचने के लिए आप क्या करवाते हैं source net clear रहेगी आगे बढ़े आजी यानि के source net करवाएंगे जो आप self IP बना देंगे तो वो self IP इसी subnet की होनी चाहिए ठीक है तो ही return response जो है वो F5 के पास जाएगा यह तो सब को पता ना के एक VLAN की traffic के लिए if you want to communicate within a VLAN you don't need a gateway ठीक है तो एक ही subnet में आपका self IP अगर होगा तो उसकी जो request है वो self IP की request बनके आगे जाएगी और वो वापस जो है वो self IP से होगाएगी ठीक है जी तो यह आपका होगया load balancer की कहानी जब reply जाएगा तो reply जाते वक्त वक्त आपका reply उसके gateway पर जाएगा like gateway would be the self IP of the load balancer right? yes but if you have defined the gateway then it will go otherwise you don't need gateway for that okay तो उस सूरत में यह reply जब जाएगा तो भाई अगर हम सोर्सनेट करवा रहे हैं तो इस में हमने gateway नहीं किया that's why हम सोर्सनेट कर रहे ना अगर हमने gateway डिफाइन कर दिया तो नो नीट फोर सोर्सनेट प्रियर भी बात थोड़ो सा डाउट है मुझे भी विसमें अचा देखो मैं बलाता हूँ अब आपकी रिक्वेस्ट आपकी रिक्वेस्ट जब एफफाइफ के पास आई तो एफफाइफ क्या करेगा एफफाइफ की और सर्वर की रिचिबिलिटी है अब सर्वर के पास जोए वो अनफॉर्टिटली 99.9 परसंट जोए वो सर्वर का डिफोर्ट गेटवेए आपका लोड बैलेंसर नहीं होता आपकी परेमिटर फाइरवर होती है या कोड सुच होता है ठीक है तो उस केस में हमें क्या करना पड़ेगा हमें कुछ ऐसा स्लूशन डिफाइन करना पड़ेगा कि हमारी रिटर्न ट्रैफिक जो वो लोड बैलेंसर को ही आए बजाए इसके कि वो डारेक इंटरनेट के बाहर चले है तो फोर डैट केस वी नीड़ सोर्स नेट अब बात करते हैं अब आपको फाद भाइं अब मैं आपको ट्रूमार समझाता हो यह आपका लोड बैलेंसर है यह कोई सूइच एंसाइड आपका लोड बैलेंसर का इंसाइड इंटरफेस है यह आपका load balancer का inside interface हो गया एक यह server हो गया आपका एक यह server हो गया आपका आपका यह server हो गया एक यह server हो गया two arm और one arm के अंदर फर्ट क्या है two arm के अंदर क्या आता है आपका ingress और ingress traffic के लिए interfaces जो है वो different होते है ठीक है single arm के अंदर आपका ingress traffic और egress traffic दोनों ही same interface से जा रहे होते है अच्छा दूसरी चीज़ one arm simple है as compared to two arm अब आप लोग के जो सवाल थे ना के self IP क्या होती है कैसे होती है यह सब clear हो जाएंगा ठीक है अब यहाँ देखें आप अब मैंने यहाँ पर two arm development की लिए मेरी external self IP और एक है मेरी internal self IP अच्छा मैं अगर मुझे इसकी IP मालूम करनी है तो मैं अपने यहाँ पर जाओंगा F5 के उपर pool में जाओंगा ठीक है और मैं चेक कर लेता हूँ यह वाला अब देखो इसके आपी क्या है टैन वन टू एट ट्वाट वन फिफ्टी अच्छी यह यह मेरा सर्वर की आईपी है अब देखो इससे बात करने के लिए मैंने कुछ किया या नहीं किया नहीं यहाँ जाता हूं में अब यह जो सेल्फ आईपी है ना यह मेरे बेक एंड सर्वर से बात कर रही है और यह मैंने डारेक्ली जो ना अपने आपको मतलब अपनी यह आप यह आप लोगे उसमें यह आपकी काम की नहीं यह मैंने क्या किया डारेक्ली अपनी मैंजमेंट के लिए सर्वर का एकसिल देने के लिए अपनी मैंजमेंट नेटवर्क से कनेक्ट किया है बिसिकली जो मेरी डाइग्राम है वो मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पर यहां है यहां है यहां है यहां मैंने एक विर्चॉल आइपि बनाई भी है चीए और यहां मैंने अपना पूल बनाया हुआ है अब दोबारासे अब सब्सक्राइब benefit विट्विट्ट लाइब बनाई हिस पर लिसां रही है थीक है अच चिन ठीक है यह मैंने हैकिट डिफाइन क्या है मेरा पूल है मैं हैकिट में गया मैंने या देखा क्या रही मेरा पूल मेंबर जो है वो कौन सा है 10.128.20.150 अगर उसको डिएक लिएट करेंगे तो हमारे पास यह पेच खुलना चाहिए आप बिल्कुल खुलना चाहिए 10.128.30 10.35 साहिए ठीक है अब देखो यह जीर चलाएं पर से कोल रहा हूं है प्लिए लोगे बात आप फर्स करें अल्ला आपका वहला करें अब देखो दूसरी चीज यहां पर एक मैंने बनाई है सेल्फ आईपी एक मैंने इंटर्नल सेल्फ आईपी और एक मैंने एक्स्टर्नल सेल्फ आईपी यह बेरार यह मैंने अपने दूसरे मकसाद के लिए बनाई है जब मैं अपनी अपनी जो लैब बगरा को चेंज करता हूं फोड़ा था इसको ब यह मेरा फाइफ का इंटरफेस है 1.1 और यह मेरा फाइरवर्क इंटरफेस है 1.2 राइट अच्छा अब मैं उसी को बनाऊगो जो मेरा फाइफ पे यह मेरे आईपी यहां दिये यहां मैंने आई पी दे दी है इसको इलतर और यहां मैंने आई पीधिए यह वाइए लेठ्ट जो है यह डैग्राम के साथ सही कर्स इसको इसको इनेक्ट बिए मैरे पास कोई कोड नहीं है और आप 한सदर करोक्र प्री ओरिए ठीक है मैं बनाता हूं एक यह आपका external interface f5 का और यह आपका है internal interface इसमें आपको क्या confusion है मुझे संग में नहीं आ रहा यह बस interface की IP है यह समझ और यह क्यलाती है self-ip वह बताया ना अब यह आपका सर्वर है ठीक है इस सेलफ आई पी के लिहाज से अब अब इस तो समझ में आगे भी सेलफ आई पी कम्यूनिकेट करवारी ही है आपके लोकल सर्वर्स के साथ और लोकल सर्वर्स को पहुचने के लिए एक कोई ना कोई कनेक्टिविटी कोई राउट चाहिए एफ फाइफ तक के लिए वो तो चीज सेलफ आई पी तक तो सही है यहां तक सुन में एक्स्टरनल सेलफ आई पी क्योंकि अभी हम डिसकस कर रहे थे कि हम जब इस लेविल अब यहांसे हमारे पर टर्व चल रहा maior कोई सायट से दूसरे हमारे पास हम सेयगे कर रा हैं जो के सैल फएपी हैं हाँ और वो सैल फएपी हमें Officer वाजा कर रही है किAud Pan आपने और जिए वीचे रख कर सकाए वो तो आएगी विर्चल आई पी के वाहर अब यह जो आपका एकस्टरनल सल्फ लिर्चल अई पी, आइपी गे रहा है मेरा और वही बेरा कि माशिकार आपकाई पहले concept बनाया वो यह है कि traffic आमारे आएगी मैं आपकी समझ लिया विर्चुल सर्वर के विर्चुल आईपी के ऊपर मैं आपकी बात समझ लिया ठीक है एक मैट यह आपका हो गया VS2 फर्स करो भाई एक सर्विस तो होगी ना ठीक है अब फर्स करो एक और सर्विस के लिए ठीक है जी ठीक है समाज है अच्छा अब इसके पास इसके पास कोई default और भी होना चाहिए ना होना चाहिए नहीं होना चाहिए बिलकुल होना चाहिए ठीक है यह चीज़ दरा नोट करना जो विर्चुल सर्वर ना वह है लिस्नर ठीक है अब उसको बाद जाने के लिए default रौट चाहिए ठीक है तो डिफॉल्ट रौट इसी इसी सबनेट का एक यहां भी होगा नहीं होगा ओके होगा नहीं होगा पहले यह पताओ होना चाहिए ठीक है अब वह आपका यहां पर होगा 0.0.0.0 ठीक है और 0.0.0 अब फर्स करो मैं अब यह आज्यूम लेके चल रहा हूं कि मेरे पास आपका 10.128.10.201 ठीक है एक यह है अब में आपर क्या आट विलंगा ठीक है आपको कहीं भी जाना हो 10.128.10.201 पर जाना ठीक है अब एक बात बताओ मुझे अगर यह पाइंट टू-पाइंट कनेक्टिविटी नहीं होगी तब अगर पॉइंट टू-पाइंट कनेक्टिविटी नहीं है तो अगर डिफॉर्ट रूट नहीं है तो नहीं जा सकती नहीं जा सकती ना आप सब्सक्राइंट के लिए तो यहां पर अचा मेरा भी यही यह डाउट है कि इसका मतलब है कि हमें अब सेल्फाइपी एक होना चाहिए जिसको हम लिस्टनर कहते है अब सेल्फाइपी एक होना चाहिए जो उसके मेरा कॉंसर्ट बना है इस दर यह बता चल रहा है कि दो self IP होने चाहिए है, एक फेसिंग तोड़्स यूर इंटर्नल सर्वर्स, और एंद वन इस फेसिंग तो यूर गेट वेट वे अक्चली, in case of two arms, sorry, you are correct in case of two arms, so we are discussing two arms, yes, okay, अगर अचा यह समझ में आगई कि अगर आपने ट्रैफिक को बहार लेकर वापिस यह का जाना है, तो आपके पास एक L3 का राउट चाहिए, चाहिए, तो यह डिफॉल्ट राउट है, अब यह किसी भी सेग्मेंट पे ले लें, आपने कोई भी SVA बनाई भी हो, उसके साब से आप कोई तक पहुंचा लेंगे, बिल्कुल, तो यह एक external self IP बनेगी, core to F5 की communication, basically F5 to core वाली, हाँ, ठीक है, तो यह एक external self IP आपको देनी ही पड़ेगे, एक configuration में, जो कि आप हट जगा use कर लेंगे, बिल्कुल, ऐसे ही है, ठीक है, ठीक है, अचा, अब हम देखते है, one arm, ठ ठीक है, हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हम दोनों लेनेंगे कोई टेंचन नहीं है, अब यूजर आया, ठीक है, आपकी को यहां पर पर फायर वोल लगी होगी कि नहीं लगी होगी है बिल्कु ठीक है आपका ट्रैफिक आया यूजर के पास और यहां पर डीनेट हुआ और वो डीनेट जो है आपका पर्स करो इस विर्चर सेवर पर आया ठीक है अब यहां पर मैं आपको डीनेट भी बतायता हूं यहां पर डीनेट केवा अपने पब्लिक आईपी फट्सक्रों पब्लिक आईपी 1.1.1 है ठीक है और वह आ रही है डीनेट होके ही पार क्या दिखा इसने अब यह दिखाता हूम है आपको उसनुक है अच्छा याध इस पर आना है अच्छा इस पर आना है ठीक है भई किस पर जाना रिसोर्स सॉनलटा ठीक है हे एकिट जो है वह वह मेंबर है यह वाला ठीक है मैं इस पर बिर जाता हूँ ठीक है सर पिर आजो पिर आप आए इधर ट्राफिक जब इधर आई ठीक है अब यहां पर क्या हुआ सोर्स नेट होके वह यहां चली गई इसके पास अब जब इसके पास पहुची सर्वर के पास तो सोर्स आई पी जो बनी सर्वर के लिए वह बनी 10.128.20.200 20.200 यह बनेगा सोर्स सर्वर के लिए अब यह भी आपके शायद उपर से क्या होगा अगर समय में आदो पूछो मेरे तो उपर से गया वाकी तेरे उपर से गया है और किसके ओपर से गया है नहीं पूछो मुझे मला आ रहा यार पूछो नहीं यह यह रिप्लाइ का सोर्स तो यह बनेगा लेकिन इंकमिंग ट्रैफिक का सोर्स यह कैसे होगा है है हासन मेरा दिल कर रहा है भी मैं टीम से निकल के ना तेरा मू लाल कर दो मैं तो वह बन्दा है जो वह बन्दा जिसने मेरे कॉंसेप्स सीधे की हैं और तू यसी बात कर रहा है नहीं नहीं मुझे यह बताना के जो ट्रैफिक आ रहे फाइवाल से तो कि दीनेट इसका जवाब तू मुझे खुद देगा दीनेट होके आपकी ट्रैफिक इधर आई और 10.128.20.200 इसका जवाब जो मुझे देगा वह बना गंटा भी समय आए किसी को सवाल करें तुबारा इतने सारे कोश्चन हो रहे हैं कि मुझे मैं मुझे पढ़ा रहे हैं बड़ा मदा आता है तो मैं तंग नहीं हो रहा है आप लोगों से पहली बात की दर गोड़ से देख लिए ना बड़ा दिल से पढ़ा रहा है मैं किराओं ट्रैफिक आई डीनेट होके एफाइब के पास पहुंची विक्षवर के पास आगई लेकिन जब लेकिन जब सर्वर के पास पहुंची तो सोर्स जो था वो यह बन गया सर्वर के पास पहुंचते हुए क्लाइब की जो थी है क्लाइब क्लाइब की थी 2.2.2.2 ऑगाई सोर्स सॉर्स क्यूंच हो गया सबह के पास पोस्टे रहे क्या वाजाती जब सोर्स इस सोर्स नैट की सेल्फ आईपी है हाँ यह सोर्सनेट हुआ ताके रिटर्ण रिस्पॉंस जो है वो दुबारा यहां से वापस आए त्रीकर अभी बारा दिया और अभी फाइज़ ने जवाब दिया है अब दुबारा समझां थो अभी प्लन में तो विलोड बैलंसर की सबसे इंपॉर्वर्ण चीज़ हम् ॐ ट्राफिक आई ॐ नेट ओके आपके इस विर्चल सहर एकर इग्रीड ठीक है भी के इस फूल प्रॉक्सिया अर्फिक्टेक्चर एंग्रीड ओके यहां से लेकर यहां तक एक सेशन होगा है यहां पर सेशन खतम हो गया एक अब इसने युू सेशनना एस तरवर के तो वो source क्या होगी self IP बन जाएगी और यहां पर session table में वो session maintain रखेगा और बिल्कुल ठीक यह actually 1.2 का IP है बिल्कुल ठीक है actually मेरी confusion क्या हो गई थी कि यह मैं समझ रहा था 20.200 यह server का IP है इसलिए मैं कह रहा था कि यह source तब बनेगा जब यहां से response जाएगा बिल्कुल बिल्कुल तो मैं बिल्कुल अब यह यह जो IP है अगर यह 1.2 का है definitely the request will be the re-request will be initiated from 1.2 तो सूरत में बिल्कुल source जब आ रहा होगा तो वो 10.20.200 यह होगा बिल्कुल ठीक है साजिद बाइ यह IP तो चेंज करें आप यह आप ने इसी वजा से मेरा मेरा यह डाउट हुआ था यह यह इंकमिंग पैकेट का सूर्स है जो के f5 से आ रहा है यह इंकमिंग पैकेट का सूर्स है साजिद बाइ यह question हो सकते हो इससे related ना हो रहा हो लेकिन question बस यह है कि अगर सर्वर साइट पे default gateway ना डलावाओ सरु तो क्या होगा वा यार पूरी फिलम खतम हो गए और पूर सर्वर साइट पे अगर default gateway ना डलावाओ तो यह पूरी फिलम मैंने without default gateway की निखाई आपने इससे हटके पूछ रहा हो मैं जरू ही नहीं के load balancing के आप से बात हो कोई भी वह सर कुछ क्यों आपको अगर अगर देखें मैं आपको आपको सोर्स नेट करने का मकसद ही है यह प्रिफॉर्स नेट करने का मकसद क्या है अब देखें ना हो और default gateway भी ना डलावाओ तो क्या हो बहुत जबदस कोईशन है नहीं नहीं वह कह रहें दोनों नहीं है आप देखें क्या हुआ बैए मेरा प्रवर्ट कर दूंगा उमेर भाई को जो मेर भाई सर्वर है ठीक है और सोर्स आईपी मेरी वी चल रही होगा सर्वर्स आईपी मेरी बिलकुल सर यहां पर सोर्स आईपी आ गई 2.2.2.2 ठीक है इसने बोला अच्छा यहां जाना है अच्छा घर से बाहर जाना है ठीक है तो इन ट्रैफिक ना ट्रैफिक तो डीनेट हुई है तो सोर्स 2.2.2 अच्छा अब यह आया इंटरनेट पर इसका डिफोल्ट गेटवे जो था इसका डिफोल्ट गेटवे डिफोल्ट गेटवे बीजी बीजी साब जो है वो उनने बोला भाई कोर सुचे वो कहरें नहीं है तो फिर तो फिर वो क्या करेगा बता है वो पकड़के बेट जाएगा ठीक है वो पकड़के बेट जाएगा और टीसीप टाइम आउट के बार आपका सेशन क्लॉज हो जाएगा सर तो दूसरे केस में तो वो दुबार यहां पर आएगा ट्रैफिक हमारी जो है ना वो गरबर चली जाएगी है यह साजिद बाई मेरा एक सवाल यह है कि जैसे यह इंटरफेस इंटरनल इंटरफेस की आई-पी यह 10.128 20.200 ठीक है यहां पर आके जब चेंज होता है यह नेट चेंज होता है ट्रैफिक फ्लो आप बताएं दूबाला यह लाल पिला कर दू में ट्रैंगल मिसम्मिया रहा हो यह लाल है यह और इंटर अब बताओ कुन सा अब और इंटर वाले की आप आई-पी चेंज करें जारा इसकी आई-पी आप 200 को 205 करतें आखरी को और इंटर वाले की आई-प कुछ भी आई-पी करें यह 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 आपने आई-पी आप इसकी आप इसका ट्रैफिक फ्लो अब बताएं आप दुबाला से जब यह सेशन वन होता है नेट का सेशन तू जब बताता हूं अब आपके यहां पर आपकी सोर्स होगी यह जो रंग चेंज लर दू यह रंग आपकी 2.2.2.2 अगर इंटरफेशस के आई-पी भी आजया ना थोड़ी सी और सभलत हो जाएगी अब देरा गोर कीज़ेगा असन उस्ताद आप बोल बोल तू दरा मुनेटर करते रहना मुझे इंसान हो गलती हो सकती है यह सोर्स होगी विद रंडम पोर्ट ठीक है रंड ने सकते सब्सें सब्सक्राइब करेंहों सब्सक्राइब करेंहों मुझेर करें करेंग소 मैंने बताओ ना निए उमयर वै को बताओ पब्ली इच्टिनिशन पब्ली आइपी है न? निए सोर्स पी इफाली पब्ली के शेटिनिशन भी इपब्ली कहलें डैफिनेटली जहां से क्लाइंट जब रिक्वेस्ट जनेरेट कर रहा होगा सब्सक्राइब करें अब फिर आपके पास पैकिट यहां पोचेगा इधर यानि कि अफाइट के पास जब पहुंच जाएगा तो आपके पास source IP क्या होगी बाई बताओ 2222 source IP होगी 2222 with random port with the destination IP 111 destination IP asan destination change होगी asan, तपन माने का रहा हुगी ah, आचा, आफ्टरनेट ना, आफ्टरनेट ठीक है port होगी आपकी 80 अब फिर जब इदर आएजी ना, इदर, यानि कि इदर इत्थे जहें, यह होगी source 20 change तूँ चैंज होगी 10, 20 10, यहां पर source net होगा ना हाँ, यहां पर आप कर देंगे self IP 2222 विल्कुल ठीक है और आपका इदर destination IP होगी 10, 128, 20, server की IP होगी server की IP क्या थी? 10, 128, 20.150 ठीक है सर? ठीक है सर? ठीक है सर यह इस तरह से आपका पूरा खेल होगा तो काफी काफी मन्दब explain हो चुका आप इसका clear है? ठीक है इसके अगर आपको तस्वीर ले ले लो फार्थ भाई आप साज भाई email कर देना आपी हमें यार तस्वीर email करें email करें अच्छा सर ओके ठीक है भाई अब हम चलते हैं अच्छा सर तो क्या करना पड़ेगा बाहर जाने के लिए? गेट्वे तो बतलब last resort तो चाहिए ना तो ऐसा गेट्वे नहीं है तो फिर ट्रैफिक आगे नहीं जाएगी अगर आपका अगर आपको घर से बाहर निकलना है अगर आपको अपने दुमेन से बाहर निकलना है तो सर आपको गेट तो चाहिए और गेट क्या है गेट दे जब आपकी रिक्वेस्ट से आ रही होगी विचिन विचिस इन आवर केस इस नॉट पॉसिबल हमारा क्लाइंट क्या एक्स्टरनल है ठीक है सर आगे चले तो सर यह होता है लोड बैलेंसर पॉस्टरनल